मिल नहीं पाती है है ना?
जी जी सर।
ठीक है तो वो वो फ़िल्मों फ़िल्मों में होता है, बाकी नहीं होता। तो कमी बेशी में ही करा जाता है। आपके थोड़ा बहुत गुंजाइश है, कमी है, आप उसी में करिए। मैंने मैंने म्यूट कर दिया है सबको। माफ़ी चाहता हूँ आप लोगों को म्यूट कर दिया है। अनम्यूट आप लोग अगर चाहेंगे तो अनम्यूट कर लीजिएगा, क्योंकि और लोगों को डिस्टर्ब होता है। तो और लोग बार बार कहते हैं कि सर म्यूट कर दीजिए, आवाज़ क्लियर नहीं आती। ठीक है, चलिए तो लेट्स गेट स्टार्टेड. ठीक है तो आज का जो टॉपिक है बहुत इंपॉर्टेंट है। आज का टॉपिक है लॉस्ट, जो हम, हमको लगता है कि हम बहुत ज़्यादा खो जाते हैं, है ना? मतलब कुछ समझ में नहीं आता है क्या करें क्या ना करें, बहुत टाइम ऐसा होता है। तो जब मैंने शुरुआत की थी तो मुझे भी कुछ चीजें थी जिन्होंने मेरी मदद की, है ना? तो उन उन चीजों को मुझे लगता है कि मुझे यकीन है कि ये चीज आपकी भी मदद करेंगी, है ना? जैसे क्या आपको हमेशा लगता है, ऐसा ऐसा लगता है कि क्या करें, क्या होगा, कहाँ जाएँ, किससे क्या कहें, है ना? कुछ समझ में नहीं आता, दिमाग काम नहीं करता है, कभी-कभी ऐसा होता है, है ना? फीलिंग लॉस्ट, है ना? आप जब सुबह उठते हैं तो, या फिर आप जैसे कोई काम स्टार्ट करने वाले हैं या आपने ये संस्था करी है, तो दिमाग कभी-कभी बहुत डिस्टर्ब होता है, है ना? आप बहुत बहुत ज्यादा आप परेशान होते हैं कि यार क्या होगा, कैसे होगा, मेरे ही साथ ऐसा क्यों होता है, है ना? डिस्टर्ब। तो ये ये चीजें होती हैं। जैसे आप अपना कोई बिजनेस शुरू कर रहे हैं या आप कोई काम शुरू कर रहे हैं या आप कॉलेज जाते हो या कॉलेज से जब आप पास आउट हो, पास आउट हो जाते हैं तब भी आपके माइंड में बहुत सारी चीजें चल रही होती हैं, है ना? कि, कि समझ में नहीं आता है कि क्या करें, I don't know कि वेयर टू स्टार्ट, कहाँ से शुरुआत करनी है, कैसे शुरुआत करनी है। क्योंकि जब मैंने, मैंने सब शुरुआत की थी तो मुझे भी शुरू में कुछ समझ में नहीं आता था, बहुत बहुत डिस्टर्ब रहता था, नींद नहीं आती थी। डिप्रेशन एक वर्ड होता है, डिप्रेशन, डिप्रेस हो जाते हैं, है ना? तो डिप्रेशन का इलाज क्या है, है ना? आप बोलते हैं, बहुत सारे लोग बोलते हैं, हाँ, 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 ठीक। तो बहुत सारे बोलते हैं लोग I am lost. तो मैंने, मैंने इस फीलिंग को अच्छे से महसूस किया है, मैं इस फीलिंग को बहुत अच्छे से जानता हूँ और ये मालूम है मुझे कि ये फीलिंग क्या होती है क्या नहीं, क्योंकि उस टाइम पे मालूम नहीं होता है कि मालूम नहीं कहाँ जाना है, क्या करना है, कैसे होगा, कहाँ से होगा, है ना? हो सकता है कि आपने, आपने, आपने कुछ पैसा गंवा दिया हो, जब आप, आपने कुछ खोया होता है तो आप लॉस्ट हो जाते हैं, एकदम डिप्रेस हो जाते हैं, है ना?
कोई लोग नौकरी खो देते हैं तो उन्हें समझ में नहीं आता है, उनकी नौकरी चली जाती है, उनका दिमाग काम नहीं करता है कि यार क्या होगा, कैसे होगा, घर का खर्च कैसे चलेगा, बच्चों को बहुत सारी चीजें होती हैं, बहुत सारा है ना जिम्मेदारी होती है, रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है, तो दिल और दिमाग आपका कहीं लगता नहीं, ना आपको नींद आती है, ना आप सो पाते हैं, बेचैन रहते हैं, रात में टहलते रहते हैं छत पे अकेले भूतों के तरीके से। क्यों? क्योंकि आपको अंदर से एक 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 मतलब अजीब सी फीलिंग होती है कि कोई किसी से कुछ कह नहीं सकते हैं, कोई आपको गाइड नहीं कर सकता है, है ना? तो आपको ऐसा लगता है कि आप एक आप एक ऐसी ऐसी जगह आके खड़े हो गए, खाई, मतलब जहाँ आगे खत्म, रास्ता खत्म, जिंदगी खत्म, लाइफ एंड, कुछ अब दिख नहीं रहा है ना। तो ये ये इस इस फीलिंग को बोलते हैं लॉस्ट, है ना? Don't know where I am going, कहाँ जाना है, क्या करना है, कैसे होगा, क्या होगा, बहुत ज्यादा डिस्टर्ब। और आप आप फिर फिर क्या करने लगते हैं, आप अपने आप को कोसने लगते हैं, आप अपने आप को पता नहीं क्या सोचते हैं कि यार मेरे साथ ऐसा क्यों हो रहा है, मैंने ऐसा कौन सा पाप कर दिया, गुनाह कर दिया जो मेरी लाइफ में ये इतने दुख आ गए हैं, ये मुझे दिन देखना पड़ रहे हैं, ऐसा है, है ना। आपको प्रमोशन नहीं मिल पा रहा है, या आप आप जहाँ जाना चाहते हैं वहाँ नहीं पहुँच पा रहे हैं, नेक्स्ट स्टेप पे नहीं पहुँच पा रहे हैं। आपको लगता है कि आपके अंदर आपके अंदर पोटेंशियल है, आपके अंदर टैलेंट है, आपके अंदर किसी चीज की कमी नहीं, लेकिन फिर भी आप आप उस लेवल को टच नहीं कर पा रहे हैं, आप उस चीज को क्लिक नहीं कर पा रहे हैं, है ना। होता है तो बहुत ज्यादा होता है। अब ये ये कोई भी वजह हो सकती है, बहुत सारे बहुत सारी चीजें हो सकती हैं, मिलते नहीं है। जैसे रिलेशनशिप है, बहुत सारे लोग रिलेशन रिलेशनशिप भी हो सकता है, रिलेशनशिप की वजह से बहुत सारे लोग डिस्टर्ब रहते हैं, जिन्हें अच्छा रिश्ता नहीं मिलता अपने भाई के लिए, अपने बच्चों के लिए, बहुत सारे लोगों के लिए। मुझे अपने आपको अपने अपने लिए रिश्ता नहीं मिल पा रहा है, है ना। कुछ भी हो सकता है। आप परेशान हैं, बहुत सारे लोग हैं, अच्छा रिश्ता नहीं मिल पा रहा है, जो जो चाह रहे हैं कि अच्छा रिश्ता हो जाए, शादी हो जाए कहीं, है, उनकी शादी नहीं हो पा रही है, वो बहुत बहुत डिस्टर्ब हैं, बहुत सालों से, दस साल हो गए उन्हें, पांच साल हो गए, आठ साल हो गए, ढूंढ रहे हैं रिश्ता, घर में बैठे हुए हैं, बच्चे जवान, बहन है या कोई कोई भी है, है ना। तो क्या होता है फिर इन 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 सब चीजों से आदमी बहुत बहुत परेशान होता है। और मैं इन सारे दौर से गुजर चुका हूँ, तो मुझे मालूम है। हाँ, लेकिन उन लोगों के लिए जो आज फर्स्ट टाइम आए हैं यहाँ पे, जो यहाँ पहली बार आए हैं, उनके लिए मैं बता दूं कि मैं उन कंपनियों की हेल्प करता हूँ रेवेन्यू बढ़ाने में जिनकी रेवेन्यू नहीं बढ़ी होती, मतलब इनकम इनकम इंक्रीज करवाते हैं हम कंपनियों की। और अभी मेरे ऑफिस में 20-25 जो थे एंटरप्रेन्योर अलग अलग आए और वो पूछ के गए मुझसे गाइडेंस के लिए कि अब नेक्स्ट क्या करना है, नेक्स्ट लेवल कैसे है, क्या करना है है ना। ऐसी कंपनियाँ जो अपनी इनकम नहीं बढ़ा पा रही हैं, अपनी ग्रो नहीं कर पा रही हैं, उनको हम ग्रो करवाते हैं, इनकम बढ़वाते हैं, रेवेन्यू बढ़वाते हैं सेल्स पीपल का, और उनको जो मार्केटिंग है, सेल्स है, ये सारी चीजें करते हैं, ठीक है। तो तो अब आज क्या करना क्या है, जब आपको ऐसा फील हो लॉस्ट, जब आप फील हो लॉस्ट कि आपको लगे कुछ समझ में नहीं आ रहा है, तो आपको तीन चीजें करना है, नोट कर लें, लिख लें कहीं पे, तीन चीजें करना है। सबसे पहले नंबर पे है कि डेली आपको जाना है, शो अप, मतलब आपको घर में नहीं बैठे रहना है, आपको क्या करना है, आपको निकलना है और जाना है, जिससे मिलना है मिलना है, मीटिंग करना है तो करना है, आपका दिल कर रहा है नहीं कर रहा है, लेकिन फिर भी आपको जाना ही जाना है। आपका कितनी बार होगा कि दिल नहीं करेगा कि उससे हमें नहीं मिलना है, मीटिंग के लिए जाना ही जाना है। और दूसरी चीज है कि चेहरे पे स्माइल रखना है। और ये जो थिंकिंग है, ओवर थिंकिंग, ये जो सोचना है, अपने आप को कोसना है, अपने बारे में सोचना है, ये बंद कर देना है। मतलब ओवर ओवर रिएक्ट नहीं करना है इस चीज पे, क्योंकि ये नॉर्मल है, इट्स नॉर्मल, ये सबके साथ होता है। ये मैंने देखा है सक्सेसफुल लोगों के साथ भी होता है, बड़े से बड़े लोगों के साथ में होता है, अच्छे से अच्छे लोगों के साथ में होता है। जब वो सुबह उठते हैं तो बिल्कुल लॉस होते हैं, उन्हें समझ में नहीं आता क्या करना है, कहाँ जाना है, कैसे होगा। ब्रीफ मानिए, आपके अंदर जब अनसर्टेनिटी है, मतलब अनिश्चितता है किसी चीज के लिए, जैसे अभी आप लोग, बहुत सारे लोग परेशान रहते हैं, वो बार बार मुझे कॉल करते हैं कि सर कैसे होगा, क्या होगा, कहाँ से होगा, फंड कैसे मिलेगा, बहुत साल हो गए परेशान है अभी तक। तो मैं उनसे सिर्फ एक ही चीज कहता हूँ कि आप बिलीव रखिए, है ना, गॉड के ऊपर आप बिलीव रखिए, क्योंकि वो कहाँ से कैसे कब क्या कर दे आपको नहीं मालूम, है ना। परेशान नहीं होना, परेशान होने से क्या होगा कि फिर आपको कुछ समझ में नहीं आएगा। आपको क्या करना है, डेली उठना है, डेली तैयार होना है और निकल के जाना है फील्ड पे, जिनसे मिलना है मिलना है, मीटिंग करना है करना है, दिल कर रहा है नहीं कर रहा है, बैठे नहीं रहना है, क्योंकि उसमें क्या होगा, उसमें और डिप्रेस हो जाएँगे, ठीक। ओवर थिंकिंग नहीं करना है, उसको ओवर ओवर रेटिंग नहीं करना है कि आप बिल्कुल बिल्कुल आउट ऑफ कंट्रोल हुए जा रहे हैं, कोई भी चीज हो रही है नहीं हो रही लाइफ में, होगी, सब होगी, लेकिन थोड़ा एक वक्त होता है, ठीक है। और तीसरी चीज कि हेल्प करना है, किसी ना किसी की हेल्प। और जब आप किसी की हेल्प करते हैं, है ना, help someone and you will feel better. आप जब किसी की हेल्प करते हैं तो आपको बहुत अच्छा लगता है। और आप में से कितने लोग हैं जो हेल्प करना चाहते हैं फिर भी नहीं कर पाते, है ना। आप अपने भाई की, अपनी अम्मा की, अपनी मम्मा की, अपने पप्पा की, कितने लोगों की हैं आप लोग हेल्प भी करना चाहते हैं दूसरे लोगों की, लेकिन आप कर नहीं पा रहे हैं। तो उसके लिए क्या करना है कि जिसकी आप कर सकते हैं उसकी करें, एक आदमी की हेल्प करें, घर से निकल जाएँ और हेल्प करें। मैं इसी मिशन पे हूं, मैं लोगों की हेल्प भी करता हूं कि कैसे कहाँ से उनको क्या करना हो। बिलीव मानिए बहुत हेल्प होती है आपकी, मतलब आपको बहुत अच्छा लगेगा। आप घर से निकल जाएँगे, लोगों से मिलेंगे, बात करेंगे, अकेले ना रहें इस टाइम पे, क्योंकि अगर आप अकेले अकेले रहेंगे तो और डिप्रेशन में और चले जाएँगे। सबके साथ में रहें और डिस्टर्ब ना रहें, मतलब मैं देखता हूँ बहुत सारे लोग बेचारे बहुत डिस्टर्ब हैं, वो बहुत परेशान हैं, काम नहीं है उनके पास, नौकरी नहीं है, पैसा नहीं है। तो मैं उनसे यही कहना चाहता हूँ कि बिल्कुल परेशान होने की ज़रूरत नहीं है, ऊपर वाले के ऊपर रहिए और ऊपर वाला जब देता है, देता छप्पर फाड़ के, कहाँ से देगा, कैसे देगा, ये आप मत सोचिए। आप बिल्कुल देखिए उसके उसके पास पैसे की कमी नहीं है, ऊपर वाले के पास किसी चीज़ की कमी नहीं, और वो कहाँ से और कब देगा, बस बी पॉजिटिव, अच्छा रहना है, क्योंकि अगर आप नेगेटिव सोचेंगे ना तो नेगेटिव चीज़ें अट्रैक्ट करेंगे। बी पॉजिटिव, आपको अच्छे से रहना है, ठीक है। तो कहीं ना कहीं ये सबके साथ होता है, और थोड़ी अनिश्चितता तो चलती है, थोड़ी अनिश्चितता है, थोड़ा लॉस्ट है, वो तो चलेगा, ये ज़िंदगी का पार्ट है, इसको बिल्कुल ओवर रिएक्ट नहीं करना है कि बिल्कुल पागल हुए जा रहे हैं, अपना अपना बिल्कुल मानसिक संतुलन खो बैठे हैं, मन तन मन सब बिल्कुल एकदम खुद भी। एक तो आपको क्या होता है ना कि आपको देख के फिर आपके घर वाले भी परेशान हो जाते हैं। जैसे मान लीजिए आप डिप्रेस हैं, बहुत ज्यादा दुखी हैं, उदास हैं, तो घर वाले भी डिस्टर्ब हो जाते हैं। तो उनको क्या दिखाना है, आप इस टाइम पे आप बिल्कुल टिंच रहिए, जितना आप तैयार हो सकते हैं बिल्कुल तैयार रहिए, शेव है बिल्कुल एकदम क्लीन रखिए, दाढ़ी बिल्कुल मत बढ़ी रखिए। मेरी थोड़ी सी भी ऐसे बढ़ जाती है तो मेरी नानी अब तो नहीं है, अब तो खत्म हो गई, वो फौरन पूछती थी बेटा क्या बात, तुम बड़ा परेशान लग रहा है। हमने यार परेशान नहीं है, टाइम नहीं मिल रहा। तो वो एकदम देख के घर वाले फील करते हैं ना फिक्र, तो बिल्कुल टिंच रहिए और बिल्कुल टेंशन फ्री, ठीक है, ठीक। तो आज के जो टॉपिक है वो आप ध्यान करिए क्या क्या है। आज मैंने जो भी जो भी पॉइंट आपको दिए हैं उनमें सब लोग जल्दी जल्दी फटाफट अपने अपने जो भी हैं, ये वाला जो है सामाजिक न्याय और अधिकारिता मंत्रालय के द्वारा ngo के लिए प्रोजेक्ट, इस पे फोकस कर रहे हैं हम लोग, इसी पे अभी चलेगा दो चार पांच दिन का काम, तो जो लोग करना चाहते हैं वो कर लें। और आज का जो टॉपिक है बहुत इंपॉर्टेंट है कि डिप्रेस नहीं रहना है, बस ये याद रखना है ना, फीलिंग लॉस्ट, लॉस्ट नहीं रहना है आपको। क्या करना है, तीन चीजें, तीन चीजें ध्यान रखनी। कौन कौन सी तीन चीजें? नंबर वन पे है कि आपको शो करना है, डेली मिलना है, जिससे मिलना है मिलना है, जाना है जाना है, घर में नहीं बैठे रहना है, शो अप, शो अप जल्दी करना। और नंबर टू पे है स्माइल रखना है चेहरे पे, जिससे भी मिलना है खुशी रहे। और नंबर थ्री एकदम स्माइल रहे चेहरे पे। और नंबर थ्री है कि हेल्प समवन, किसी ना किसी की आप मदद जरूर करें। आप जितने लोगों की मदद कर सकते हैं करें। जैसे मैंने लिंक जितने भी थे सब डाल दिए ग्रुप में, ज्यादातर लिंक डाल दिए, और अभी मैं दो से पांच दिन लगातार सारे लिंक डाल दूंगा। तो हर वेबसाइट पे जाके आपको सबको अपने आप को रजिस्टर करना है। आप अपना भी रजिस्टर करवाइए, दूसरों का भी रजिस्टर करवाइए। और ये लिंक बहुत इंपॉर्टेंट है, ये सारे वेबसाइट के लिंक आप अपने पास संभाल के रख लीजिए, नोट कर लीजिए, एक डायरी बना लीजिए, और नहीं तो इनको मतलब कहीं ऐसी जगह रखिए क्योंकि दोबारा फिर मैं ध्यान नहीं दे पाता हूँ, फिर भूल जाता हूँ, तो इनको नोट कर लीजिए। और कल परसों से पांच छह दिन, मतलब आठ से दस दिन लगातार डेली आपको जितने भी हैं ये वेबसाइट्स सबके आपको मिल जाएंगे। जो लोग जुड़ गए हैं उन्हें भी हेल्प करिए, जो लोग नहीं जुड़ पाए हैं तो उनको भी हेल्प करिए। ज्यादा से ज्यादा लोगों को फॉरवर्ड करिए, ज्यादा से ज्यादा लोगों को शेयर करिए, ज्यादा से ज्यादा लोगों को फायदा पहुंचाइए, ठीक है। बाकी जो लोग मुझसे मिलना चाहते हैं पर्सनल मीटिंग, तो अब मैं विज़िट पे ही हूँ, परमानेंट विज़िट पे हूँ। तीन से चार महीने, छह महीने तक परमानेंट विज़िट पे हूँ। तो अब जो लोग मुलाकात करना चाहते हो, मीटिंग करना चाहते हैं, वो अपॉइंटमेंट अपने फिक्स करवा लें, क्योंकि अब बस मैं फ़ील्ड पे ही दौड़ूँगा, ठीक है? तो जो भी लोग मीटिंग करना चाहते हो, पर्सनल विज़िट, पर्सनल मीटिंग, वो अपॉइंटमेंट अपना फिक्स करवा लें और बस हफ़्ते भर के अंदर ही सारी चीज़ें स्टार्ट, तीन से चार दिन में, ठीक है? कंपनियों के जिन्होंने मैंने कंपनियों का जिनको एड्रेस दिया था, उन लोगों ने अगर कंपनियों में जाके बात कर ली है, मैंने बताया था आपको, आपके पास हाँ। नहीं, रजिस्टर हो गया आपका, वजाहत जी, इंटरनेशनल ह्यूमन राइट्स आपका रजिस्टर हो गया है, नशा मुक्ति वाला भी आपका रजिस्टर हो गया, वो आपके एड्रेस पे पहुंचेगी पूरी किट, जो कुछ है मैंने यहाँ से करवा दिया, वो आपके आपके एड्रेस पे पहुंचेगा, ठीक है? जी, धन्यवाद आपको भी, शुक्रिया। तो मेन चीज़ है कि अब आप स्टार्ट करिए। अगर आपके पास जितनी भी CSR कंपनीज़ हैं, मैंने उनके भी उनके भी सब लिंक दे दिए, वहाँ जाके आपको मालूम करना है कि कौन CSR डिपार्टमेंट है। देखिए चार छह लोग हैं, उनसे आपको सिर्फ़ मिलना होगा, बाकी आपको सबसे नहीं मिलना है। आप जाइए, जो डिपार्टमेंट होते हैं, एक एचआर एचआर डिपार्टमेंट होता है, एक सेल्स डिपार्टमेंट होता है, ऐसे ही होता है CSR डिपार्टमेंट। CSR डिपार्टमेंट मालूम कीजिए और CSR डिपार्टमेंट के ऑफिसर का मालूम कीजिए कि कौन ऑफिसर है, कौन देखता है, बस इतना काम कर लिया आपने, समझ लिया आपका हो गया, ठीक है? ठीक, बहुत बहुत शुक्रिया आप लोग आए, आपने अपना कीमती वक्त दिया। मिलते हैं तब तक नेक्स्ट मीटिंग में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए। ठीक, हो गया है, जिन लोगों जिन लोगों का हुआ है उनको मिलेगा भाई, आपको आपका हो गया है सर, रजिस्टर आपका भी हो गया, और जिनका नहीं हो पाया है वो मैसेज करिए मुझको, वो मैसेज करिए जिनको कंफर्म नहीं है कि उनका उनका देखिए जो जिनका मेरे पास है रिकॉर्ड डाटा जो मैंने मांगा है आपसे, एड्रेस मांगा है मैंने आपसे, आपका नाम और आपका एड्रेस और ईमेल आईडी, अगर ये चीजें आपने मुझे प्रोवाइड दी हैं तो मैंने वो सारी चीजें कर दी हैं। अगर आपने नहीं दी हैं तो फिर दिक्कत है, ठीक है? ठीक है, ठीक ठीक, शुक्रिया, धन्यवाद। मिलते हैं तब तक नेक्स्ट मीटिंग में। आजकल तबीयत नहीं ठीक है, काम बहुत ज्यादा। ठीक।